तो वेलकम और आप सभी का, और बात कर रहे हैं हम मध्यप्रदेश पटवारी 2023 का जो पेपर होना है उसके लिए, और ये सामान्य विज्ञान का सेट है हमारा। और देखते हैं पहला क्वेश्चन है हमारा कि डीडीटी का पूरा नाम क्या है। चार विकल्प हैं, dichloro diphenyl tri trichloro ethane sorry ethane, tri dichloro dimethyl trichloro ethane, dichloro dimethyl trichloromethane या डाइक्लोरो डाइमिथाइल ट्राइक्लोरोप्रोपीन। इनमें से क्या होता है? तो यहाँ पे सही विकल्प यही हो जाएगा कि डीडीटी का पूरा नाम जो है डाइक्लोरो डाइफिनाइल और ट्राइक्लोरो इथेन होता है, तो सही विकल्प ए हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीडीटी एक है रिक्त स्थान क्या है ये? जैव रासायनिक प्रदूषक है या अजैव अपघटनीय प्रदूषक है या जैव अपघटनीय प्रदूषक है या गैर प्रदूषणकारी या गैर प्रदूषक है, क्या है ये? तो सही विकल्प हो जाएगा बी कि ये अजैव अपघटनीय प्रदूषक है। डीडीटी जो है जैविक नहीं है, अजैविक है और अपघट अपघटन होने वाला एक प्रदूषक है, तो सही विकल्प बी हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि इनमें से कौन बायोमास का स्रोत नहीं है, यानी कि जैव बायोमास का स्रोत इनमें से कौन नहीं है? लकड़ी, परमाणु ऊर्जा, गोबर या कोयला। तो यहाँ पे सही विकल्प बी हो जाएगा कि जो परमाणु ऊर्जा है ये बायोमास का स्रोत नहीं है। और अगला क्वेश्चन है कि भारत सरकार द्वारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? 1986 में, 1974 में, 1981 में या 1971 में? तो सही विकल्प हो जाएगा ए, वर्ष 1986 में ही पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था 23 मई 1986 को, और 19 नवंबर 1986 को इसे लागू किया गया था। और अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी सूर्य की ऊर्जा से व्युत्पन्न नहीं होता है, यानी कि जिनको सूर्य की ऊर्जा से उत्पन्न नहीं किया जा सकता कौन नहीं होता है? भूतापीय ऊर्जा, पवन ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा या बायोमास ऊर्जा। तो यहाँ पे सही विकल्प सी हो जाएगा, नाभिकीय ऊर्जा जो है सूर्य की ऊर्जा से उत्पन्न नहीं होता, बाकी सभी जो है सूर्य की ऊर्जा से ही व्युत्पन्न होते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन पदार्थ जैव निम्नीकरण या है या बायोडिग्रेडेबल है? ऊन, प्लास्टिक के कप, एल्यूमिनियम फाइल या कांच का बोतल। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा ए कि जो ऊन है ये जैव निम्नीकरण है, यानी इसका निम्नीकरण हो जाता है।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा स्तनधारी अंडे देता है? कंगारू, लोरिस, एकिडना या हैजहॉग। तो ये चारों जो हैं स्तनधारी हैं। कंगारू ये भी स्तनधारी है, लोरिस ये भी स्तनधारी है, एकिडना है ये भी स्तनधारी है और हैजहॉग भी स्तनधारी है। तो एकिडना जो है ये अंडे देता है और एकिडना जो जानवर है ये असल में प्लेटिपस फैमिली का आता है और इस फैमिली में कुल पाँच जानवर होते हैं, जिनमें एक एकिडना भी है जो कि ये ऐसा मैमल्स है या ऐसा स्तनधारी है जो अंडा देता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डेंगू बुखार किस मच्छर के काटने से होता है? एनाफिलिस, एडीज, क्यूलेक्स या एशियाई बाघ मच्छर। तो सही विकल्प हो जाएगा बी विकल्प कि एडीज मच्छर के काटने से डेंगू डेंगू बुखार होता है, बी विकल्प। एनाफिलिस से मलेरिया होता है। क्यूलेक्स की बात करें तो ये फाइलेरिया का वाहक और यानी कि क्यूलेक्स मच्छर जो है फाइलेरिया का वाहक है और पक्षियों में मलेरिया क्यूलेक्स मच्छर से ही होता है। और ये एशियाई बाघ मच्छर की बात करें तो ये वन मच्छर होता है, इसके काटने से लोगों की मृत्यु तक हो जाती है, मतलब बड़ा खतरनाक मच्छर होता है एशियाई बाघ मच्छर। बहरहाल डेंगू बुखार की बात कर रहे हैं तो डेंगू बुखार जो है एडीज मच्छर के काटने से होता है। और अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर नौवां कि सामान्य दृष्टि के लिए निम्न में से कौन सा विटामिन आवश्यक होता है? सामान्य दृष्टि यानी कि हम ठीक ठाक देख सकें उसके लिए कौन सा विटामिन चाहिए? रेटिनॉल, नियासिन, राइबोफ्लेविन या फोलिक एसिड। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा ए विकल्प कि सामान्य दृष्टि के लिए जो हमको विटामिन चाहिए होता है वो विटामिन ए होता है या विटामिन रेटिनॉल होता है। तो सही विकल्प ए हो जाएगा। विटामिन ए को रेटिनॉल कहा जाता है, जबकि नियासिन की अगर हम बात करें तो विटामिन बी थ्री को नियासिन कहा जाता है और राइबोफ्लेविन की बात करें तो विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन कहा जाता है। और फोलिक एसिड ये भी विटामिन बी का हिस्सा है, जिसे कि बी नाइन या फोलासिन या फोलेट कहा जाता है। फोलिक एसिड को बी नाइन विटामिन भी कहा जाता है या पोलासिन या फोलासिन या फोलेट। और विटामिन बी वन को थायमीन कहा जाता है। तो यहाँ पे सही विकल्प ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नौ का कि सामान्य दृष्टि के लिए रेटिनॉल विटामिन आवश्यक होता है। और अगला क्वेश्चन है कि बाटुलिज्म क्या है? तो बाटुलिज्म जो है एक प्रकार की बीमारी है, पर बताना है क्या है कि ये भोज्य पदार्थ से होने वाला संक्रमण है या भोज्य पदार्थ से होने वाला विषैलापन है या जलजनित संक्रमण है या जलजनित विषैलापन है। तो असल में जो बाटुलिज्म है ये भी विकल्प हो जाएगा इसमें कि भोज्य पदार्थ से होने वाला विषैलापन है। और ये जो बाटुलिज्म है ये क्लॉस्ट्रो क्लास्ट्रोट्रीडियम बाटुलिनम बैक्टीरिया के द्वारा एक जहरीला पदार्थ होता है जिसकी वजह से ये विषैलापन शरीर में होता है।
बाटुलिज्म बीमारी में। और अगला क्वेश्चन है कि रक्त में निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है? तो ध्यान दीजिएगा, ब्लू बेबी सिंड्रोम जो होता है नॉर्मली नाइट्रेट प्रदूषण के कारण होता है। और कीवर्ड जो है प्रदूषण है कि नाइट्रेट प्रदूषण के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। लेकिन यहाँ पे सवाल पूछा है कि रक्त में किसकी उपस्थिति के कारण, और इसमें दिया है विकल्प हीमोग्लोबिन, मेट हीमोग्लोबिन या जिसे मेथम मेथेमोग्लोबिन भी कहा जाता है, लेड या नाइट्रेट। तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है आपको, क्योंकि रक्त की बात कर रहा है। तो इसका सही विकल्प डी हो जाएगा, मेट हीमोग्लोबिन या मेथेमे मेथेमोग्लोबिन, यानी कि मेट हीमोग्लोबिन या मेथेमोग्लोबिन की वजह से उसकी उपस्थिति के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है बच्चों में। और असल में होता क्या है, ये जो जिस ऐसा जल या ऐसा पानी जिसमें नाइट्रेट मिला होता है उसको पीने से शरीर के रक्त में ऑक्सीजन, शरीर के रक्त में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और ऑक्सीजन की कमी के कारण मेथेमोग्लोबिन या मेट हीमोग्लोबिन बनता है और रक्त में यही घुला होता है और जिसके कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा। ठीक है कि रक्त में उपस्थित होता है मेट हीमोग्लोबिन या मेथेमोग्लोबिन जिसका कारण नाइट्रेट है। तो यहाँ पे सही विकल्प बी हो जाएगा कि रक्त में मेथेमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है, जो कि नॉर्मली बीमारी है नाइट्रो नाइट्रेट प्रदूषण से होता है। और अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सही सुमेलित नहीं है। चार विकल्प हैं। पहला है सिरका में उपस्थित अम्ल, एसिटिक अम्ल सही है, और हड्डियों में उपस्थित यौगिक कैल्शियम फास्फेट सही है, दूध का खट्टा होना नाइट्रिक अम्ल गलत है, और आमाशय रस में उपस्थित अम्ल एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तो सही है ये। तो यहाँ पे सही विकल्प जो है, जो सही सुमेलित नहीं है, वो सी हो जाएगा कि दूध का खट्टा होना। और अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन अनवीनीकृत ऊर्जा का स्रोत है या जो ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत, और अनवीनीकरण स्रोत को ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत कहा जाता है। विकल्प है सौर ऊर्जा, पेट्रोलियम, वायु ऊर्जा या बायोगैस। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा बी, कि इनमें से ऊर्जा का अनवीनीकृत स्रोत जो है वो पेट्रोलियम है। और अगला क्वेश्चन है कि वायुमंडल में प्रकाश का विसरण का क्या कारण है, यानी कि वायुमंडल में प्रकाश का विसरण होता है, इसका क्या कारण है। कार्बन डाइऑक्साइड, धूलकण, हीलियम या जलवाष्प। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा बी, धूलकण। धूलकण के कारण प्रकाश का विसरण होता है वायुमंडल में। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्लाई ऐश प्रदूषण क्या होता है, कि फ्लाई ऐश का जो प्रदूषण फैलता है ये क्या होता है।
खनन से, ताप विद्युत संयंत्र से, उर्वरक उद्योग से या तेल शोधन से। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा कि जो फ्लाई एस प्रदूषण होता है ये ताप विद्युत संयंत्र से फैलता है, यानी कि जो विद्युत निर्माण का जो कोयला इकाई होता है, तापीय विद्युत इकाई जो होता है, वहाँ कोयला का उपयोग किया जाता है और जो जला हुआ कोयला का जो शेष बचता है उससे फ्लाई ऐश प्रदूषण होता है। और अगला क्वेश्चन है कि रक्त में शर्करा का स्तर सामान्यतः प्रदर्शित किया जाता है। रक्त में जो यानी कि हमारे खून में जो शर्करा या शुगर होता है उसका स्तर कैसे बताया जाता है? चार विकल्प है। पहला है एम एम ऑफ एच जी के रूप में, और दूसरा है मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर के रूप में, या पार्ट्स प्रति मिलियन के रूप में, या ग्राम प्रति लीटर के रूप में। तो यहाँ पे सही विकल्प बी हो जाएगा कि मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर के रूप में रक्त में शर्करा का स्तर प्रदर्शित किया जाता है। तो सही विकल्प बी हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस प्राकृतिक पदार्थ में आयरन विद्यमान होता है? चार विकल्प हैं, क्लोरोफिल, कोलेजन, केराटिन और मायोग्लोबिन। तो ये सभी पदार्थ जो है प्राकृतिक है। क्लोरोफिल तो ये पौधों में पाया जाता है, लेकिन इसमें आयरन विद्यमान नहीं होता है, आयरन उपस्थित नहीं होता है। और कोलेजन की बात करें तो ये प्रोटीन है, केराटिन की बात करें तो ये भी प्रोटीन है, और मायोग्लोबिन की बात करें तो इसमें आयरन विद्यमान होता है। तो सही विकल्प डी हो जाएगा। और मायोग्लोबिन जो है ये हमारे शरीर का जो हृदय है यानी कि दिल है, और जो स्केलेटन या कंकाल है उनकी मांसपेशियों में जो ऊतक होते हैं वहाँ मायोग्लोबिन पाए जाते हैं। तो सही विकल्प डी हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि जीन के भीतर अनुक्रम आधार में परिवर्तन क्या कहलाता है? या जीन में जो परिवर्तन होता है, अचानक परिवर्तन, वो क्या कहलाता है? उत्परिवर्तन, प्रतिरूपण, संयोजन या प्रजनन। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा ए, उत्परिवर्तन या म्यूटेशन। तो सही विकल्प ए हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि फायर अलार्म में निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? फोटोसेल, प्रकाश सेल, पानी, सौर सेल या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा ए, फोटोसेल का उपयोग किया जाता है जो धुआँ होता है उनका पता लगाने के लिए। सही विकल्प ए हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा विटामिन मनुष्य में रक्त के जमने के लिए जिम्मेदार है, यानी कि रक्त का थक्का बनाने के लिए कौन सा विटामिन जिम्मेदार है? इसका ऐसा सवाल भी पूछा जा सकता है। चार विकल्प है, vitamin E, vitamin K, vitamin A, vitamin C. तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे बी विकल्प कि विटामिन के। और अगला और अंतिम क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी संक्रमण अवधारणा का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया है? एल्टन के द्वारा, बेनेट के द्वारा, बर्कले द्वारा या रेटजेल के द्वारा। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा बी विकल्प कि बेनेट के द्वारा पारिस्थितिकी संक्रमण का अवधा की अवधारणा का प्रयोग किया गया। और ये जो पारिस्थितिकी संक्रमण होता है इसमें मानव और भौतिक पर्यावरण के बीच का संबंध का अध्ययन किया जाता है। तो ये था एमपी पटवारी से संबंधित सामान्य विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्न। नमस्कार, जय हिंद।